Hello so techno ruhez में आप लोग का स्वागत है और स्वागत है आपका मेरी सवाल और जवाब वाली सीरीज में, जहां पे आप लोग के जो भी सवाल होंगे मैं इस वीडियो में जवाब देने की कोशिश करूंगा। अगर आपको नेक्स्ट सीरीज के लिए सवाल पूछना है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट के अंदर आप लोग को #AskRuhez करके आप मुझसे जो चाहे वो पूछ सकते हैं। तो मैं इस संडे को छोड़ के नेक्स्ट संडे के दिन आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश करूंगा। बहुत सारे लोगों ने सवाल किए थे, हजारों के हिसाब से कमेंट्स थे, तो मैं सारे सारे तो नहीं पिक कर सकता हूँ। मैंने रिपीटेटिव, ज़्यादा यूनिक और जो कमेंट मुझे लगा कि सही है, मैं उन लोगों के यहाँ पे जो वो जवाब देने की कोशिश करूंगा। अगर आपका सवाल मैंने नहीं पिक किया तो मुझे माफ कर देना, क्योंकि मैं अकेला इतना सारी चीजें एक साथ नहीं कर सकता हूं। तो ज्यादा वेस्ट नहीं करते, बहुत अच्छे अच्छे मैंने सवाल पिक किया हूं, तो फटाफट से आज की सवाल जवाब सीरीज जो वो शुरू करते हैं।
अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में ये बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन जल्दी से मिल जाए।
सबसे पहला जो सवाल है वो है यहाँ पे आकाश सलूजा। उन्होंने कहा कि भाई क्या आप अपने सब्सक्राइबर से प्यार करते हो? लव you भाई। देखिए आकाश भाई, सबसे पहले तो लव you to और बहुत बहुत शुक्रिया आपका मुझ पे भरोसा करने के लिए, मुझसे प्यार करने के लिए। मैं अपने सब्सक्राइबर से बहुत प्यार करता हूँ, क्योंकि आप ही लोग हैं तो techno ruhez है, अगर आप नहीं है तो techno ruhez की वैल्यू कुछ भी नहीं है और techno ruhez का चैनल भी कुछ नहीं है। तो आप लोग ने हमें सब्सक्राइब किया है, आपने प्यार दिया है, सपोर्ट किया है, शेयर किया है, कमेंट किया है, बहुत कुछ किया है, जिसके लिए मैं आप लोग को रिटर्न में कुछ नहीं दे सकता हूँ। बस गिव अवेज करते हैं, thank you बोल लेते हैं, और उससे ज़्यादा हम क्या कर सकते हैं। माशाल्लाह से लाखों लोग हैं, तो यही एक प्यार है जो मेरे पास कुछ जवाब नहीं है आपके प्यार का, तो मैं इससे ज़्यादा और कुछ नहीं कह सकता हूँ। यहाँ पे अनवर एसके ने तो है वो बहुत ही कॉम्पिटिटिव सवाल कर दिया है, बीबी की वाइन्स, आशीष चंचलानी या फिर अमित भडाना। तो भाई देखिए तीनों अपनी जगहों पे काफ़ी सही है, मैं कोई नहीं होता हूँ उनको जज करने वाला। Millions of views, millions of subscribers है, तो हाँ मेरा फेवरेट अगर तीनों में से कोई है तो तीनों अच्छे हैं। मुझे यहाँ पे आशीष चंचलानी अच्छा लगता है, थोड़ा सा मज़ा आता है, हंसी ज़्यादा आती है। बीबी की वाइन्स वन मैन आर्मी है, 10 मिलियन सब्सक्राइबर्स, तो बहुत बहुत बधाई हो बीबी की वाइन्स को, अकेले ने इतना सब कुछ, बहुत बड़ी बात है। अमित भडाना से मैं पर्सनली मिला हूँ, दिल्ली के अंदर उनसे बात किया हूँ, तो वो भी बहुत ही अच्छी वीडियोस बनाते हैं, तो वो भी मुझे काफ़ी पसंद है। आफ्टर ऑल नाम तो हमारे इंडिया का ही रोशन हो रहा है, तो मेरे लिए तो सभी यहाँ पे अच्छे हैं। यहाँ पे आप ऐप बाजार बोलते हैं कि आप यूट्यूब फैन फेस्ट में क्यों नहीं जाते हो? देखो भाई, मुझे बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है। फोकस यूट्यूब का सिर्फ कुछ चंद लोगों पे है, कुछ लोगों पे कुछ नहीं, मेजोरिटी ऑफ the लोगों पे नहीं है। मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, वैसे बहुत सारे डिजर्विंग यूट्यूबर्स आज बैठे हैं जो लोगों को यूट्यूब को बुलाना चाहिए, पुश करना चाहिए। बल यूट्यूब जिन लोगों को पुश कर रहा है वो ऑलरेडी पुश्ड है, तो ऐसे लोगों को पुश क्यों कर रहे हैं जो ऑलरेडी पुश्ड है? आप ऐसे लोगों को पुश करो जिनको आपकी ज़रूरत है। तो जब से यूट्यूब में ये चीज़ होने लगी तब से मैंने जाना ये सब चीज़ों में बंद कर दिया। यहाँ पे फेक आशीष चंचलानी वाइन्स पूछते हैं कि भाभी के साथ कोलैब कब करोगे, और ये सवाल मुझे बहुत सारे लोगों ने पूछा है कि भाभी जी के साथ कोलैब करो, भाभी के साथ कोलैब करो। वैसे अगर कुछ लोग नए हैं तो उनको नहीं पता है, तो मेरी शादी हो चुकी है नवंबर 24, 2017 के अंदर। तो अभी यहाँ पे काफ़ी सारे लोग बोल रहे हैं कि कोलैब करो। देखिए भाभी जी को इंटरेस्ट नहीं है आने के लिए वीडियो में, वो फेस नहीं दिखाना चाहती है, तो उनकी मर्जी है, अब मैं किसी को फोर्स नहीं कर सकता हूँ।
तो कोलैब करके देख लेंगे यार, फ्यूचर में अगर वक्त रहा तो हम कुछ और अलग तरीके के वीडियोस बना देंगे, लेकिन फिलहाल के लिए भाभी जी को इंटरेस्ट नहीं है तो हम यहाँ पे कुछ नहीं कर सकते। यहाँ पे रोहित शर्मा मिस्टर हिटमैन ये पूछते हैं कि अगर किसी ने गिव अवे जीता और उसके फोन शिप होने में डैमेज हो गया तो उसको यूट्यूबर्स फिर से भेजेंगे? ऑब्वियसली अगर फिलहाल के लिए मैंने भी जिन लोगों को शिप किया हो तो उनको तो कोई परेशानी नहीं हुई थी, जैसे भेजा वैसे मिल गया, सब कुछ सही था, मुझे उन्होंने कॉन्टैक्ट भी किया, सब कुछ प्रॉब्लम सब कुछ सही है। अगर ऐसा हो जाता है तो हाँ हम वापस से मंगवा लेंगे, उनसे कहेंगे शिप कर दो वापस से और फिर एक नया प्रोडक्ट रिप्लेस करके दे देंगे। दूसरों का मुझे नहीं पता, फिलहाल के लिए मेरे साथ तो अभी कोई इशू नहीं हुआ तो, लेकिन वैसा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, हम रिप्लेस कर देते हैं, जब दे देते हैं तो उसको रिप्लेस भी कर देंगे। यहाँ पर सुभाष चंद्र बोलते हैं कि क्या Realme 2 में 4K video clip play कर सकते हैं या? देखिए Realme 2 play मेरे पास यहाँ पे पड़ा हुआ है तो मैं भी आपको यहाँ पे बता देता हूँ। मैं यहाँ पे बैटरी ऑफ हो गया, ठीक है, तो इसके अंदर आपको एक्चुअली में 4K video play नहीं मिलता है, प्ले नहीं कर सकते आप सिर्फ फुल HD में ही यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे रामाचल पांडे ने पूछा है कि परफॉर्मेंस वाइज कौन सा फोन बेस्ट है 15,000 के रेंज में, Asus Zenfone Max Pro M1 या फिर Nokia 6.1 Plus। देखिए ये एक बहुत ही टफ कंपटीशन है, दोनों के अंदर आप लोग को बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। दोनों फोन अपनी अपनी जगहों पे सही है। उसमें Asus के अंदर मेटल बॉडी है तो इसमें आपको ग्लास बॉडी मिलती है, दोनों में Snapdragon 636 है, लेकिन Nokia 6.1 Plus में आपको 3060 mAh की बैटरी मिलती है, तो Max Pro M1 के अंदर आपको 5000 mAh की बैटरी मिलती है, ये एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। दोनों में स्टॉक एक्सपीरियंस, दोनों में डुअल कैमरा है, सब कुछ अच्छा आपको मिलता है। लेकिन Asus का 15,000 वाला शायद समथिंग वो आपको 6 GB की रैम देता है, तो इन अदर वर्ड्स अगर मैं फीचर वाइज देखूँ तो Asus का थोड़ा ज़्यादा बेटर है, लेकिन हाँ Nokia है तो Nokia है, तो अगर आप चाहे तो दोनों में से कोई भी कंसिडर कर सकते हैं। मेरे लिए Asus यहाँ पे थोड़ा बेस्ट है। यहाँ पे अंश अग्रवाल बोलते हैं कि कंपनीज अपने रिव्यू यूनिट्स कैसे बांटती है। बांटती नहीं है, वो तो देती है। और मेरे पास यहाँ पे अभी एक बड़ा सा टीवी आया 50 इंच का, मेरे पास वहाँ पे बहुत सारे पावर बैंक है, बहुत सारे ईयरफोन्स पड़े हुए हैं और भी काफ़ी सारी चीज़ें अभी पेंडिंग है आने के ऊपर। ये एक्चुअली में अगर मैं देखा जाऊँ तो एक कहावत है ना कि जो दिखता है वही बिकता है। तो अगर आप इस लेवल पे पहुंच जाते हो जहां पे कंपनी आपको रिकग्नाइज कर लेती है कि हाँ इसके चैनल पे इतने व्यूज़ है, चलो इसको कुछ प्रोडक्ट्स देते जिससे हमारा फायदा हो। कोई भी चीज़ आपको मिलती है ना, वो कंपनी खुद के फायदे के लिए ही बेचती है, वो आपके फायदे के लिए नहीं बेचती है ऑब्वियसली। तो वो आपके चैनल को देखेंगे, अगर आपके चैनल पे बहुत कम सब्सक्राइबर है, व्यूज़ अच्छे नहीं है, तो वो आपको नहीं देगी। ऑलरेडी उनके पास ऐसे लोग लिस्ट में मौजूद है जिनके लाखों सब्सक्राइबर्स है और लाखों व्यूज़ आते हैं। तो कंपनी इसी रीजन से रिव्यू यूनिट्स यहाँ पे देती है। जब तक आपकी अंदरूनी पहचान ना हो, जैसे कि Xiaomi वाले हरकत करते हैं, बहुत बार मैंने अप्रोच किया पर उनकी PR agency को बहुत घमंड है और ऐसे ऐसे यूट्यूबर्स के पास वो प्रोडक्ट जा रहे हैं Xiaomi के बड़े बड़े, जो मुझे ऐसा लगता है कि मैं भी ज़्यादा डिजर्विंग हूँ, मुझे क्यों नहीं मिल रहा है, वहाँ पे क्यों मिल रहा है। तो इससे पता चलता है ना कि पॉलिटिक्स होती है और अंदर अगर आपकी पहचान अच्छी हो तो भी आपको रिव्यू यूनिट्स मिल सकते हैं। यहाँ पे दिवांग शर्मा बोलते हैं बजट फोन चाहिए कौन सा है। देखो इन्होंने बहुत बड़ा कॉम्पिटिशन कर दिया, US2, Tenor D2, Xiaomi 6a या फिर Infinix Smart 2।
4 में से 3 फ़ोन अच्छे हैं। US2 अच्छा है, आपको 10D को स्किप कर दो, Xiaomi का Redmi 6a अच्छा है और Infinix Smart 2 अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे जो US2 है और Infinix Smart 2 है दोनों में सेम प्रोसेसर है MT6739, और जो 6a है ये बेटर प्रोसेसर है A22 Helio का। तो तीनों में से कोई भी कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर चाहिए, अच्छी सेल्फी चाहिए तो Smart 2, अगर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर चाहिए, ज़्यादा बैटरी चाहिए तो US, अगर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं चाहिए, आपको अच्छा परफॉर्मेंस चाहिए तो 6a। यहाँ पे अर्श ने पूछा, और ये भाई जो है वो मुझे हर वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछते हैं कि Mi Note 3 को कब रिप्लेस करो। ये मेरा Mi Note 3 है, ये एक्चुअल वो Mi Note Xiaomi का Redmi Note 3 नहीं है जो इंडिया में लॉन्च हुआ है, ये Mi Note 3 है जो चाइना में लॉन्च हुआ है, इंडिया में नहीं आया। काफी सारे लोग इसमें ही कंफ्यूज हो जाते हैं। अब ये फोन का कैमरा मुझे बहुत पसंद आया, Samsung S9 Plus जैसे फोन को भी इसने कैमरे में टक्कर दे दिया था, तो फिर मुझे रिप्लेस करने का दिल ही नहीं कर रहा है, मेरा सब कुछ काम इसमें हो रहा है, 6 GB की रैम, Snapdragon 660 है, तो फिर प्रॉब्लम क्या है, रिप्लेस करने की जरूरत नहीं। और इतने सारे डेटा है यार, अभी इसके बाद नया फोन लो उसमें सब कुछ ट्रांसफर करो तो यार प्रॉब्लम हो जाती है। तो खैर ये मेरी ओपिनियन है। और you gamer ने बोला कि which smartphone company is best, please answer. देखिए अगर मैं ऑनेस्टली कहता हूँ तो बहुत सारी कंपनी है जो काफ़ी अच्छा काम कर रही है, Xiaomi भी वैसे काफ़ी अच्छा काम करती है। फिलहाल के लिए मुझे Realme थोड़ा सही लग रही है, Realme जो फोन्स ला रही है वो अच्छा ला रही है, और एक वही ऐसी कंपनी है जो Xiaomi जैसे फोन्स को हरा रही है, जी हाँ एकदम से खत्म कर रही है। और Asus भी अच्छे काम कर रही है, Max Pro M1 लाई है उसके साथ में। अब जो Realme 2 Pro आएगा ना, ये बहुत ही धमाल होने वाला है, उसका सवाल का जवाब भी काफ़ी आया तो मैं आगे वीडियो में बता दूंगा। यहाँ पे मधुर शर्मा पूछते कि भाई आपको चॉकलेट पसंद है? जी हाँ, चॉकलेट किसको नहीं पसंद है, सबको पसंद होती है। यहाँ पे कुशल जी पूछते हैं कि which phone is best, Redmi 6 या फिर Realme 2। देखिए ऑनेस्टली कहूँ तो Realme 2 best है, डिजाइन से लेके डिस्प्ले से लेके प्रोसेसर से लेके उसके अंदर आपको लंबी सी बड़ी सी बैटरी मिलती है और सब कुछ अच्छा मिलता है। और Redmi 6 मैंने दोनों में एक्चुअली कंपेरिजन बनाया हूँ, यहाँ पे आपको काट देता हूँ, आप वो अगर वीडियो देख लेंगे तो शायद से आपकी कंफ्यूजन जो है वो दूर हो जाएगी। यहाँ पे टेक ऑफ आलम पूछते हैं कि भाई Realme 2 Pro की क्या प्राइस हो सकती है और फीचर्स क्या हो सकता है। देखिए मेरा जो ये कमेंट सेक्शन है जो पिछले बार का ये जो मैं भी सवाल पिक किया उसमें से ऑलमोस्ट आधे लोग ने जो Realme 2 Pro के ऊपर सवाल किए थे, तो मैंने सोचा एक उठा ही लेते हैं, बात करते हैं इसके बारे में। मैं आपको जहां तक बताऊं तो Realme 2 Pro आएगा, ये Realme 1 का एक्चुअल सक्सेसर बन के आएगा। जब वो सक्सेसर बन के आएगा तो उसमें अच्छे फीचर्स मिलेंगे कंपेयर टू Realme 1 के, और इसकी जो प्राइस होगी वो 15 से 20 हजार के बीच में होगी। बहुत ही किलर यहाँ पे जो ये फोन होने वाला है, 26 और 27 सितंबर के आसपास ये लॉन्च होगा। उसके पहले मैं एक वीडियो बनाऊंगा, कुछ और लीक्स दूंगा और एक सरप्राइज होने वाला है मेरा बहुत ही जल्दी, 24 या 25 सितंबर तक आप वेट कर लीजिए। तो Realme 2 Pro के बारे में फिलहाल के लिए इतनी जानकारी हम ज्यादा नहीं दे सकते क्योंकि एम्बार्गो होता है, क्योंकि मुझे वैसे काफी सारी चीजें पता है इस फोन के बारे में। तो खैर जब भी आएगा उसके बारे में आपको बता देंगे। यहाँ पे मोहम्मद हसन अली बोलते हैं कि क्या आप मुझे बोलोगे ऑनर प्ले अच्छा है या poco F1 अच्छा है? देखिए भाई ऑनर प्ले भी अच्छा है, poco F1 भी अच्छा है। अगर मैं फाइनल बात करूं तो poco F1 अच्छा है ऑनर प्ले से, प्रोसेसर उसका बहुत भारी है 845 है, और ये भी अच्छा है Kirin 970, लेकिन GPU turbo के साथ में आता है। दोनों फोन अपनी अपनी जगहों पे अच्छे, डिपेंड करता है आपको कौन सा चाहिए, लेकिन मैं दोनों में से अगर कोई फोन अच्छा कहूँ तो वो है Xiaomi का poco F1। यहाँ पे शुभम पाठक ने कुछ फनी सवाल पूछा है, रुहेश भाई आपकी इंग्लिश में एकदम कि आप इंग्लिश में एकदम परफेक्ट हो, तो जलेबी को इंग्लिश में क्या कहते हैं? जलेबी को, जलेबी ना, अच्छा हाँ, जलेबी को इंग्लिश में बोलते हैं, क्या बोलते हैं जलेबी को इंग्लिश में? हाँ, round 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 round, put in your mouth, round round, पता नहीं छोड़ो। मोबी कुशल बोलते हैं भाभी के साथ कोलैब, तो मैंने इसके बारे में आपको बताई दिया। देखिए आप कितने सारे लोग कितने सवाल पूछते हो, लाइक्स देखो कितने, मतलब कितना इंटरेस्ट आ रहा है लोगों में। देखो यहाँ पे कृष्ण तांबे बोलते हैं कि 22 से 40 हजार की मिड रेंज कौन सा मोबाइल बेटर है या आने वाला है। 22,000 से 40,000 की जो प्राइस गैप है वो बहुत ही लंबा है, तो 22 से 25 के बीच में Vivo V11 Pro है, आपको poco F1 मिल जाता है, Asus का Zenfone 5Z है, और उसके बाद आपको 40,000 तक की रेंज में OnePlus 6 है, OnePlus अभी 6T आएगा, और बहुत सारे फ़ोन आपको मिल जाते हैं। तो फिर आपको वेट करना पड़ेगा, आपकी एग्जैक्ट प्राइस क्या है, बजट क्या है, वो आप मुझे बता दें तो शायद से मैं आपको रेकमेंड कर सकता था, लेकिन 22 से 40 के बीच में तो अब बहुत ही लंबी कहानी हो जाती है। माफिया टेक, क्या बात है, what you want to say about new tech YouTubers, तो ये भी शायद से न्यू टेक यूट्यूबर है, इसलिए उन्होंने मुझसे सवाल पूछा है। मैं एक ही चीज़ कहता हूँ, देखिए सबको मैं एक ही चीज़ कहता हूँ, किसी भी फील्ड में हो, आपको बस वीडियोस अपलोड करते रहना है, यहाँ वहाँ नहीं देखना है, डीमोटिवेट नहीं होना है, वो क्या कर रहा है उसके बारे में छोड़ देना है, अपने रिसर्च खुद करना है और अपने आप को कभी भी नीचा नहीं समझना है और यहाँ वहाँ से प्रमोशनल के लिए भागम दौड़ी करना बंद करना है, पेशेंस रखना है, काम करते रहना है। बस आप देखो खुद से खुद आगे पहुंच जाएंगे, फिर शायद से आप ये सवाल मुझसे नहीं करेंगे, क्योंकि मुझे लगता है कि जो न्यू यूट्यूबर्स अभी आ रहे हैं वो बहुत पेशेंस नहीं रखते, थोड़ा सा पेशेंस रखो तो आप बहुत जल्दी आगे जाओगे। यहाँ पे ललित सिंह देवरा बोलते हैं कि माइक्रोमैक्स कह रहा है हम Xiaomi से मार्केट वापस ले लेंगे, आपको ये कितना बड़ा जोक लगता है? देखिए जोक तो नहीं लगता है, लेकिन यूएस जो है वो अगर ऑनेस्टली देखा जाए तो Xiaomi के Redmi 6a के बराबर टक्कर का है। हालांकि प्रोसेसर 6a का बेटर है, Helio A22, तो MT6739 से वे बेटर प्रोसेसर है वो, लेकिन कुछ फीचर्स ऐसे इंपॉर्टेंट आपको यूएस में मिलती है, 4000 की बैटरी मिलती है, फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है, वो आपको Redmi के 6a में नहीं मिलती है। हालांकि एक फोन लाके कोई हम यहाँ पे दावा नहीं कर सकते कि हाँ माइक्रोमैक्स ने बहुत अच्छा तीर मार लिया। माइक्रोमैक्स को अच्छे अच्छे फोन लाना पड़ेगा जब जाके वो Xiaomi के सामने खड़ा रह सकता है, तभी वो इतनी बड़ी बात करे, तभी उसके बाद हम बोल सकते हैं हाँ माइक्रोमैक्स में दम है। यहाँ पे कोटी 1234 पूछते हैं कि OnePlus 6T is same as Oppo R17 Pro, may be हो सकता है, क्योंकि Oppo R17 Pro जो है वो उसके ऑलमोस्ट सारे फीचर्स जो है वो OnePlus 6T में मिलते हैं। वाटर ड्रॉप नॉच वाला display, under display fingerprint scanner, triple camera confirm नहीं हुआ है जो R17 Pro में आपको मिलता है, लेकिन देखते हैं R17 Pro में जहां तक मुझे ऐसा लग रहा है स्नैपड्रैगन 710 प्रोसेसर है शायद से, या 670 में भी, तो OnePlus 6T तो ऑब्वियसली स्नैपड्रैगन 845 के साथ में आएगा, तो ये वे बेटर होगा। लेकिन हाँ ऑलमोस्ट कुछ जगहों पे आपको शायद से OnePlus 6T जो वो सेम देखने को मिल सकता है। यहाँ पे टेक विद निखिल बोलते हैं कि अभी रिसेंटली उनको पोको का F1 purchase करना है, लेकिन उसमें कुछ DRM का इशू है, और अगर वो यूजुअली वैसे तो नेटफ्लिक्स अमेजोन नहीं देखते, तो क्या ये फ्यूचर में फिक्स्ड होगा नहीं होगा? देखिए एक्चुअली मैं बता दूं DRM वाला जो इशू है ना, ये L3 वाला वाइड बैंड जो सपोर्ट है वो poco F1 में, इसमें L1 होना चाहिए था, बल्कि इसमें L3 है, तो जिसमें 540p के ऊपर आप वीडियोस नहीं देख सकते। अगर मैं एक सिंपली टर्म से प्रैक्टिकली बात करूं तो उससे फर्क नहीं पड़ता है, क्वालिटी वैसे आपको खास इतनी ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स नहीं मिलती है। फुल HD की बात अलग है, मैं मानता हूं, लेकिन फिर भी अगर आपका काम चल रहा है, क्लैरिटी आपको मिल रही है, तो फिर प्रॉब्लम नहीं है। और नेटफ्लिक्स, अमेजॉन में ऐसे तो काफ़ी सारे फ़ोन्स आपको मिल जाते हैं मार्केट में जिनमें 540p के ऊपर जाता नहीं है। तो खैर Xiaomi के पोको फोन में अगर ऐसा है तो शायद से हो सकता है फ्यूचर में कंपनी कुछ ऐसा करे, लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है ये इतना बड़ा इशू नहीं जिसको बना के रख दिया हमने, तो आप एडजस्ट कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे परवेश नायक बोलते हैं कि Vivo V11 Pro क्या कैसा फोन है भाई, मुझे लेना था। ओके भाई, I am from Jammu Kashmir. देखिए भाई, Vivo V11 Pro अच्छा फोन है, हाँ प्राइस से हिसाब से थोड़ा ओवर प्राइस्ड है, प्राइस 2-3 हज़ार कम होती तो सही होता था ये फ़ोन, लेकिन हाँ फ़ोन काफ़ी अच्छा है, लेकिन कुछ चीज़ों में वीवो ने काफ़ी कमियां कर दी है अंदर, मतलब जो है वो नेटवर्क के रिलेटेड, नेटवर्क इतना खास नहीं है और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें, लेकिन हाँ फ़ोन वैसे काफ़ी अच्छा है, फीचर्स अच्छे हैं, बेस्ट पार्ट उसका कैमरा है, सेल्फी तो बहुत ही कमाल की है। तो अगर आप ज़्यादा पिक्चर्स वगैरह क्लिक करते हैं, डिज़ाइन अच्छी चाहिए, प्रोसेसर भी अच्छा है, डिस्प्ले कमाल का चाहिए, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर चाहिए, तो फिर आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। तो यहाँ पे अर्श बाल बोलते हैं कि sir I only want to say that does we need foldable smartphone. पहले तो मुझे सर मत बोलो, मुझे ruhez भाई जो बोल सकते बोलो, सर अच्छा नहीं लगता मुझे। ये पूछ रहे हैं कि फोल्डेबल स्मार्टफोन की क्या हमें ज़रूरत एक्चुअली में है। देखिए कि ऐसे तो हमें नॉच की भी ज़रूरत नहीं थी, ऐसे तो हमें फुल 4-5 कैमरे की भी ज़रूरत नहीं है, आप एक आध दो कैमरे में भी काम चलवा सकते हैं। फोल्डेबल स्मार्टफोन एक अलग ही ट्रेंड है, अगर देखा जाए तो वो अलग ही फील होता है इसको यूज़ करने के लिए। अब वो आएगा, कितना अच्छा चलता है, कितनी प्रॉब्लम नहीं होती है उसमें, ये तो बात की बात है। जब हाथ में लेके जो फील एंड लुक आपको मिलेगा, जो एक्सपीरियंस होगा वो थोड़ा अलग होगा। तो उसके बाद अगर हम डिसाइड कर सकते हैं कि हाँ फोल्डेबल स्मार्टफोन अभी एक्चुअली में मजा आएगा यूज़ करने के लिए, लेकिन अगर आने के बाद उस पर पता चला कर कुर आवाज़ आ गई, कुछ प्रॉब्लम हो गई, तो फिर फोल्डेबल स्मार्टफोन की कोई फायदा यहाँ पे नहीं होने वाला है। जब्बार खान बोलते हैं कि ruhez 25,000 में बेस्ट सेल्फी कैमरा। भाई देखो अब मैं ज्यादा कुछ नहीं बोल सकता, Vivo V11 Pro इस प्राइस में सेल्फी के मामले में बहुत ही अच्छा है। अगर आपकी बजट 25,000 की कोई और फोन नजर नहीं आ रहा है तो ये वाला फोन आप जाके ले सकते हैं। यहाँ पे शोएब अख्तर बोलते हैं कि Realme 2 Pro का वेट क्या किया जाए या Nokia X6 ले लेने। भाई Nokia 6.1 plus मतलब X6 मतलब वही, तो Realme 2 Pro का वेट कर लो, थोड़ा सा सब्र कर लो, 26-27 को आ रहा है, उसके बाद ले लेना। युशु साहू ने पूछा है कि ब्रो अरुण भाई से कोलैब करके मजा आया नहीं? देखो मैंने आपसे कहा था अरुण भाई बहुत अच्छे इंसान है और मुझे काफी मजा आया, अलग ही एक्सपीरियंस था। अब देखते हैं फ्यूचर में और क्या क्या हम करते हैं। सौरभ ने पूछा है भाई लैपटॉप्स पे वीडियो बनाओ। देखिए लैपटॉप्स पे मैंने दो वीडियो बनाया हूँ, दोनों ही मेरे पर्सनल लैपटॉप थे। पहला लैपटॉप लिया था एसर का कोई समथिंग जो मेरे चैनल पे बहुत पहले डाला था, अभी फिर से एसर का Helios 300 लिया हूँ, तो आप वो भी जाके देख सकते हैं, वो भी मैंने किया हूँ। अब लैपटॉप्स कैसा होता है ना कि कंपनी बहुत कम भेजती है, तो अगर वो भेजेगी तो हम रिव्यू करेंगे, नहीं भेजेगी तो हम थोड़ी बोलेंगे कि भेजो, बात तो ये है। यहाँ पे it's me बोलते हैं कि please give me best suggestion for mobile under 10,000, Redmi 6 Pro is good for me. Redmi 6 Pro की प्राइस 10,000 की नहीं है, 10,999 की है, 11,000 रुपए की है, और 13,000 वाला 464 है, 11,000 वाला 332 है। अभी बेस्ट ऑल्टरनेटिव्स तो इसके अलावा आपको वैसे तो बहुत सारे फोन है। Asus का 11,000 में आपको मिल जाता है, Max Pro M1 मिलता है, Realme 2 है वो भी काफ़ी अच्छा फ़ोन है। अब Redmi 6 Pro आपको चाहिए तो आपको 2-3 चीज़ की कुर्बानी देनी पड़ेगी। प्रोसेसर आउटडेटेड है, चलो ठीक है, परफॉर्मेंस अच्छा मिलेगा, लेकिन सेल्फी सिर्फ 5 मेगापिक्सल की है, आपको उसमें कुर्बानी देनी पड़ेगी। बाकी अगर आपको लेना है तो फोन बुरा नहीं है, आप ले सकते हैं। यहाँ पे हर्ष राय बोलते हैं कि भाई एक नया फोन लेना है लॉन्ग टाइम की यूज के लिए, बजट 20,000 है। अभी ये 5G का मुझे समझा नहीं क्या बोल रहे हैं, 5G वाले फोन तो 20,000 में अभी इतना जल्दी आपको मिलेंगे नहीं, और 20,000 की बजट है आपकी तो honor play ले लो। honor play phone काफ़ी अच्छा है, पापा को देना है। अगर पापा के यूज़ क्या है, पापा क्या करते हैं, बैटरी ज़्यादा चाहिए उनको, बैटरी वाला स्टोरेज वाला ज़्यादा चाहिए, तो Xiaomi का पोको फोन अपन दे दीजिए, वैसा है। फिर Realme 2 का Pro का ही वेट कर लो, उसके बाद देख लो, डिसाइड कर लो, क्योंकि Realme 2 Pro की डिज़ाइन अच्छी है तो पापा को आपको अच्छा भी लगेगा। तो यहाँ पे शाहरुख खान, क्या बात है, व्हाट्सअप स्टेटस, आपकी हाइट कितनी है और वेट कितनी है? मेरी हाइट 5'11 है, वेट मेरी 69 है, क्या करोगे वैसे? वैभव चौधरी बोलते हैं कि भाई मेरे दो क्वेश्चन है, Realme 2 Pro versus Lenovo Z5 versus Honor 8X versus Moto 1 Power, camera और बैटरी के लिए। यहाँ पे ऐसा कोई मोमेंट है जिसके आपको शर्मिंदा होना पड़ा? दो सवाल इनके। पहला तो मैं एक ही सवाल का जवाब दूंगा क्योंकि सबको एक सवाल पूछने का मैंने मौका दिया हूँ। तीनों में से, चारों में से Realme 2 Pro, Lenovo Z5, Honor 8 Max है, Moto 1 Power तो अभी आया नहीं, इसकी प्राइस क्या होगी हमें नहीं पता। Realme 2 Pro का वेट कर लो तो उसके बाद मैं बताऊंगा, आप डिसीजन लेना। Lenovo Z5 भी अभी तक नहीं आया, Honor 8X भी अभी तक नहीं आया। Honor 8X काफी अच्छा होगा लेकिन Z5 भी वैसे अच्छा होगा, तो वेट कर लो भाई, जब आएगा उसके बाद ही आप एक्चुअली में इन सबके साथ में कॉम्पिटिशन कर सकते हैं। यहाँ पे शेखर डिगोंडा बोलते हैं कि भाई Realme 2 Pro का 128 GB वाला आएगा कि नहीं? Realme 2 Pro में 128 GB variant आ सकता है, आएगा। यहाँ पे देवांग ओझा बोलते हैं कि भाई आप कौन सा वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर यूज करते हैं? मैं फिल्मोरा करता हूँ, बहुत ही नूब हूँ एडिटिंग के अंदर। अब मैं दूसरे पे अगर शिफ्ट होता हूँ एडोबी प्रीमियर प्रो वगैरह पे, तो मुझे एक्चुअली में सीखने में ही काफ़ी टाइम लग जाएगा, तो मेरे वीडियोस फिर वक्त से नहीं जाएंगे। फिल्मोरा में कर करके आदत हो गई है। मेरा सब्सक्रिप्शन है पेड, मैंने लाइसेंस लिया हूँ, मैंने फिर उसकी सब्सक्रिप्शन हर महीने तीन महीने में 1200 रुपये भरता हूँ, तो मुझे जम जाता है। आकाश मंडल बोलते हैं कि क्या आप Xiaomi को पसंद करते हो या Realme को? दोनों को पसंद करता हूँ, बस Xiaomi थोड़ा सा अभी थोड़ा सा अलग दिशा में जा रहा है, मोटोरोला वैसे की दिशा में जा रहा है, Realme 2 actual सही दिशा में जा रहा है। तो फिलहाल के लिए मैं Realme 2 के साथ में हूँ, आप देखते हैं Realme 2 आगे और क्या लेके आता है। यहाँ पे अनुरंजन टिरके बोलते हैं कि भाई आपको यूट्यूब में काम करते हुए कितने साल हुए? 2015 जनवरी में चैनल बनाया था, फरवरी 2016 से काम किया था, तो मतलब अभी ऑलमोस्ट 2 साल के ऊपर हो चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे देव ककरेचा बोलते हैं कि what do you think the future of Motorola in India. देखिए मैं एक ही चीज़ कहता हूँ, मोटोरोला के फ़ोन्स जो थे वो बहुत ही कमाल के थे। एक टाइम था जो बजट में लोग वेट करते थे कि मोटोरोला कभी कुछ लॉन्च करे और हम कुछ खरीद ले। अभी यहाँ पे मोटोरोला क्या कर रहा है मुझे नहीं समझ रहा है। 22,500 में स्नैपड्रैगन 630 वाला फोन लॉन्च कर दिया है, जबकि ये फोन हमें 11,000 रुपये में इससे बेटर प्रोसेसर मिलता है, 636 Asus दे रहा है, तो हम क्यों ये फोन लेंगे? Asus भी कोई खराब फोन नहीं है, खराब कंपनी नहीं है, तो फिर मोटोरोला का फोन यहाँ पे क्यों प्रीफर करेंगे? बात तो ये है। मुकेश कुमार यहाँ पे बोलता है कौन सा सस्ता LED TV लूँ या स्मार्ट टीवी? देखिए आपकी बजट पे डिपेंड करता है, और थॉमसन का मेरे सामने पड़ा है, ये भी अच्छा है, 20, 25, 30 हज़ार में मिल सकता है। ऐसे तो बहुत सारी है। Xiaomi के Xiaomi के टीवीज तो मिलते नहीं है, तो अगर वो मिले तो भी ठीक है। वैसे तो काफ़ी सारे हैं, एक्चुअल बजट बता दो तो मैं आपको शायद से रिकमेंड कर सकता हूँ। उस्मान राजपूत बोलते हैं कि bro I am from Pakistan, I want to ask you, कभी पाकिस्तान आने का मौका मिले तो आप आएंगे, लव फ्रॉम पाकिस्तान। बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए पाकिस्तान से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, पाकिस्तान पड़ोसी मुल्क है, अगर ताल्लुकात अच्छे होते तो हमें भी अच्छा लगता है, अगर ताल्लुकात बुरे हैं तो हम कुछ नहीं कर सकते। ये गवर्नमेंट और वो गवर्नमेंट के बीच में सीन चल रही है। देखिए हम इंसानियत के नाते भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं पाकिस्तान आने के लिए, हम अगर आप दोस्ती रखते हो तो हम भी दोस्ती रखते हैं, बस इससे ज़्यादा मैं और क्या कह सकता हूँ। यहाँ पे नग नेता बोलते हैं कि why you Snapdragon processor in US and Exynos processor in India. ये शायद सैमसंग की बात कर रहे हैं, सैमसंग इंडिया में एक्सिनोस के साथ में आता है और यूएस में स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर के साथ में जाता है। अब ये मुझे नहीं पता कि सैमसंग शायद से उनको जो उनका इन हाउस प्रोसेसर है उसकी मैन्युफैक्चरिंग को ज़्यादा मतलब उस बनाता है तो उसको भी बिकवाने के लिए तो इंडिया में लेके आता है। इंडिया में बहुत लार्ज मार्केट है, इसलिए ग्लोबली वो स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर के साथ में जाता है। अभी एक्सिनोस प्रोसेसर भी बहुत पावरफुल होता है, कोई आम प्रोसेसर नहीं है ये। परफॉर्मेंस अगर आप इसमें देखेंगे तो ऑलमोस्ट स्नैपड्रैगन 845 जैसी ही आपको मिलती है। जी हाँ, तो प्रॉब्लम नहीं, शायद से इनका जो इन हाउस है प्रोसेसर वो खुद बनाते हैं, खुद की चिप बनाते हैं, खुद की कोई भी चीज़ बनाते हैं, तो उसको भी तो सोल्ड करेगा ना। जब वो इनोवेटिव कंपनी है, R&D करती है, जब कुछ डेवलप करती है तो अब उसको बेचना तो पड़ेगा ही। स्नैपड्रैगन के साथ में उसकी पार्टनरशिप है तो जितने स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर है वो बाहर बेचता है, इंडिया में जब खुद के उसने प्रोसेसर है तो वो इंडिया में सोल्ड करता है। तो बस दोस्तों इतना ही था इस वीडियो के अंदर, और उम्मीद करता हूं मैंने आपके सारे सवालों के सही तरीके से जवाब दिया हूं, और जिनके नहीं दिया तो उनके लिए मैं माफी चाहता हूं। काफी रिपीटेटिव सवाल थे उसमें से, तो अगर शायद से आपने पूछा होगा तो आपके जवाब भी क्लियर हो चुके होंगे। नेक्स्ट सेशन के लिए तैयार हो जाइए, #AskRuhez लगा के इस वीडियो के नीचे कमेंट करिए, और ये संडे छोड़ के नेक्स्ट संडे में आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश करूंगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ। Till then great day and always keep smiling.